बिग बॉस 13 का हिस्सा बनने वाली आक्ट्रस कोईना मित्रा ने पहली बार गलत प्लास्टिक सर्जरी होने पर बात की है कहा जाता है कि प्लास्टिक सर्जरी के चलते उनके पास काम की कमी हो गई और उन्हें तकरीबन 6 महीने तक घर पर ही बैठना पड़ा था बिग बॉस में एंट्री करने से पहले एक चानल को दिये गए इंट्रव्यू में कोई ना ने कहा यह हमारे उद्योग की सबसे खराब कहानी है कई लोगों ने इसे करवाया है और कई ऐसा करते हैं लेकिन कोई भी इसके बारे में बात नहीं करता है जैसे कि यह कोई अपराद या पाप हो यह मेरी कहानी का हिस्सा है इसलिए मैंने किया इसके बारे में बात करने का मन नहीं है मैंने बयान दिया और यही वज़े है कि पीछा नहीं छोड़ते भले ही आठनो साल हो गए है लोग मुझ से इसके बारे में पूछना बंद नहीं करते हैं कोईना ने आगे बताया मेरा शरीर है मेरा चहरा मेरा जीवन मेरी कहानी और किसी और को इससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए कोईना ने ये भी कहा इंसान की रूप में हम बहुत सारी गलतियां करते हैं लेकिन जब तक आप चीजों का नुभव नहीं करते तब तक आप कैसे जानेंगे कि ये अच्छा है या बुरा बहराल कोईना के इस इंटर्व्यू से तो ये साफ है कि वो अपनी प्लास्टिक सर्चरी को गलत मानती है